oneplus 9RT जो 13th of October को लॉन्च होने वाला है और फ़ोन के ऑलमोस्ट सभी स्पेक्स के लीक्स आ गए हैं और 14th को मैं oneplus 9RT का unboxing और फर्स्ट इंप्रेशन बताने वाला हूँ। तो चलिए आज देखते हैं oneplus 9RT में क्या क्या अपग्रेड मिलने वाला है। लीक्स के मुताबिक चिपसेट, कैमरा और ओएस में बड़े अपग्रेड देखने को मिलने वाले हैं। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं Techie Street और जैसे कि आपको पता ही है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलते हैं। तो ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले डिजाइन से शुरू करते हैं। oneplus 9RT में तीन कलर ऑप्शन मिलने वाले हैं, ब्लू, डार्क मैट यानी ब्लैक और सिल्वर। फोन का बैक मैट फिनिश देखने को मिलेगा और इस बार टेक्सचर फिनिश भी मिल सकता है। कैमरा मॉड्यूल सेम ही मैट्रिक्स पैटर्न में देखने को मिलता है, बस सेंसर का प्लेसमेंट थोड़ा अलग है। फोन का फ्रंट देखें तो 6.55 इंच की पंच होल स्क्रीन मिल जाएगी और पंच होल लेफ्ट टॉप में प्लेस किया गया है। और इस बार सैमसंग की ई फोर एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है, यानी ब्राइटनेस लेवल तो वूपिंग बहुत ही ज़्यादा करीब 1300 निट्स तक मिल जाएगा। और आपको पता ही है इंडिया में Realme GT Neo 2 जो 13th को लॉन्च होने वाला है, यानी दो दिन बाद ही लॉन्च होने वाला है, जिसका मैंने ऑलरेडी unboxing डेप्थ रिव्यू और कैमरा detail review भी बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, ज़रूर से देख ले। oneplus 9RT की डिस्प्ले में रिजोल्यूशन फुल एच डी प्लस मिल जाएगा, ऊपर से D C I P three colour gamut भी मिल जाएगा, यानी more natural colours with H D R ten plus support और साथ में S G S eye protection certification भी मिल जाएगा। फोन में रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिल जाएगी और ये स्क्रीन ज़्यादातर हाई एंड मोबाइल में ही देखने को मिलती थी, लेकिन अभी ऐसा कह सकते हैं मिड टू हाई एंड में देखने को मिलती है। 9RT में भी मिलने वाली है और साथ में Realme GT Neo 2 में भी मिलने वाली है ये स्क्रीन। स्क्रीन में बेजल्स देखे तो काफ़ी पतली देखने को मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे चीन देखे तो स्लाइटली लार्जर देखने को मिल जाती है, लेकिन तो भी overall screen to body ratio 90% से ऊपर मिल जाएगा। और आपने यहाँ पे देखा कि डिस्प्ले में बड़ा चेंज मिलने वाला है 9R के कंपेयर में। अब कैमरा की बात करें तो कैमरा भी अपग्रेड किया गया है। फोन में प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का Sony IMX766 sensor मिलने वाला है, जो फ्लैगशिप लेवल का सेंसर है, जो कई सारे फ्लैगशिप फोन्स में ही देखने को मिलता है। सेकेंडरी 16 मेगापिक्सल का Sony IMX481 sensor लगा है और थर्ड 2 मेगापिक्सल का ब्लैक एंड व्हाइट सेंसर मिलेगा। तो कैमरा में बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का Sony IMX471 sensor मिलता है। oneplus 9RT के परफॉर्मेंस की बात करें तो फोन में इस बार Qualcomm Snapdragon 888 processor मिलने वाला है, तो यहाँ पे भी बड़ा अपग्रेड किया गया है। OnePlus 9R में snapdragon 870 मिलता था, तो इस बार फ्लैगशिप 888 मिलेगा, जो फाइव एम प्लेटफॉर्म पे बना है, जिसकी maximum clock speed 2.84 gigahertz की है। साथ में L P D D R five RAM मिल जाएगी और U F S three point one storage, साथ में फ़ोन में फाइव जी कनेक्टिविटी भी मिलती है। और यहाँ पे गीकबेंच स्कोर भी आप देख सकते हैं, वो भी लीक पे आ गया है। oneplus 9RT के ओएस की बात करें तो ऑक्सीजन ओएस 12 मिलेगा, जो शायद एंड्रॉइड 12 पे भी आ सकता है। oneplus 9RT के बैटरी की बात करें तो 4500 एम एच की बैटरी मिल जाएगी, जिसको चार्ज करने के लिए 65 वाट का फास्ट चार्जर मिल जाएगा।
आखिरी में OnePlus 9RT के प्राइस की बात करें तो लीक के हिसाब से इसकी जो प्राइस है वो थर्टी फाइव थर्टी फोर से फोर्टी के के बीच में आ सकती है, लेकिन इंडिया में तो शायद फोर्टी के के अबोव ही आएगी। देखते हैं, अभी ज़्यादा वेट नहीं करना है, तीन दिन के बाद ही लॉन्च होने वाला है, तो तभी unboxing और फर्स्ट इंप्रेशन देखेंगे और प्राइस भी क्या आई वो भी देख लेंगे। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.